Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के सभी एग्जाम से पूछे गए प्रश्नों का कलेक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर आई हूँ। यह प्रैक्टिस सेट नंबर आठ है। और दोस्तों, ये बीस एम सी क्यू क्वेश्चन है आज के सेशन में। मैं डेली बेसिस पे आपको जब तक आपका इक्कीस तारीख को परीक्षा नहीं हो जाता तब तक बीस तारीख तक मैं डेली दो वीडियो अपलोड करूँगी और इसमें जितना भी हो सकेगा मैं प्रयास करूँगी पूरा करने की। और मैं पहले बहुत सारे प्रैक्टिस करा चुकी हूँ, जो मेरे सभी वीडियोज़ को प्रैक्टिस किया होगा उसको कोई दिक्कत नहीं होगा। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, किसने सबसे पहले शरीर को परिमाण और आकार के आधार पर शरीर का वर्गीकरण किया? Who first classified the body on the basis of its size and shape? तो साइज एंड शेप के आधार पर सबसे पहले वर्गीकृत किया दोस्तों शेल्डन ने। इन्होंने बॉडी टाइप को तीन भागों में बांटा, एंडोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक एंड एक्टोमॉर्फिक, यानी कि विसरोटोनिक, सोमेटोटोनिक एंड सेरिब्रोटोनिक, यानी हिंदी में हम कहेंगे गोलकाय, सुडोलकाय एंड लंबकाय। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्टोमॉर्फिक शरीर वाला व्यक्ति निम्न में से किस क्रिया के लिए अनुकूल होता है? A person with a ectomorphic body is suited for which of the following activities? तो दोस्तों, जैसा कि इन्होंने तीन भागों में बांटा हुआ है, एक्टो, एंडोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक एंड एक्टोमॉर्फिक। तो इसमें से जो एक्टोमॉर्फिक होता है यह दुबला पतला शरीर होता है, सुंदर बॉडी होता है, यह एंडोरेंस यानी सहनशीलता वाले खेलों के लिए ज़्यादा अच्छा होते हैं। ठीक है, सहनशीलता यानी और जिम्नास्टिक से में ज़्यादा अच्छा होती हैं। इन्होंने तीन भागों में एंडो, मेसो, एक्टो बांटा है। एंडोमॉर्फिक जो विसरोटोनिक होते हैं, गोलकाय बॉडी वाले होते हैं, मोटा, कोमल, बहुत खाने की प्रवृत्ति, आराम तलब, विनोद प्रिय, मिलनसार होते हैं। ये जो एंडोमॉर्फिक होते हैं एजिलिटी, स्पीड वाले खेलों में अच्छा नहीं होते। ये उन चीज़ों में अच्छा होते हैं जिनका संबंध मुख्य रूप से स्ट्रेंथ यानी ताकत से होता है, जैसे पावर लिफ्टिंग, गोला फेंक, तस्तरी फेंक, सुमो कुश्ती आदि। तो याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। एंड दूसरा इन्होंने बांटा है मेसोमॉर्फिक, जिसे सोमैटोटोनिक या सुडोलकाय बोला जाता है। इसमें अस्थि, पंजर और पेशियां विकसित होती हैं, पेशी प्रधान संरचना होती है। याद रखिएगा, पेशी प्रधान बोलेगा तो मेसोमॉर्फिक हो जाएगा, अस्थि प्रधान बोलेगा तो एक्टोमॉर्फिक हो जाएगा, वसा प्रधान बोलेगा तो एंडोमॉर्फिक हो जाएगा। ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो मजबूत बॉडी होता है मेसोमॉर्फिक का, पेशी प्रधान, साहसी, उत्साही, निडर, सशक्त, अधिकारपूर्ण प्रवृत्ति, कठिनाई में अधिक सक्रिय होते हैं। और दोस्तों यह ताकत, चपलता, चाल से संबंधित खेलों के लिए अच्छा होते हैं मेसोमॉर्फिक। तीसरा उन्होंने बांटा अस्थि प्रधान, जहाँ पे अस्थि प्रधान कहेगा वहाँ एक्टोमॉर्फिक होगा।
जिसे सेरेब्रोटोनिक प्रमस्तिष्क प्रधान ज़्यादा बुद्धिमान होती हैं। ये लंबा लंबा दुबला पतला कमजोर सुंदर होती हैं। एकांतरपी असामाजिक अतः अंतर्मुखी, अपनी भावनाओं को दबा कर रखते हैं, दूसरों की सहायता लेने से की अपेक्षा अपनी सीमाओं में रहने का प्रयास करते हैं। ये सहनशीलता वाले खेलों तथा जिम्नास्टिक में अच्छा होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री है, खेल चिकित्सकीय शास्त्र में किस भारतीय संस्थान ने दो वर्षीय डिप्लोमा पाठ्यक्रम शुरू किया? तो वह संस्थान है N S N I S Patiala, जिसकी स्थापना सात मई उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था, जो एशिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान है एंड शारीरिक शिक्षा का मक्का के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आघात के कारण हड्डी का कई जगह से, किसी आघात के कारण हड्डी का कई जगह से टूट जाना कौन सा फ्रैक्चर कहलाता है? Which fracture is called when a above breaks in multiple places due to an injury. तो दोस्तों एक ही हड्डी किसी आघात के कारण कई जगह टूट जाता है, उसे हम कहते हैं comminuted fracture. Option number C right होगा, कम्यूनिटेड फ्रैक्चर। जैसे कि फ्रैक्चर कई प्रकार के होते हैं, एक होता है सिंपल फ्रैक्चर जिसमें हड्डी टूट जाती है लेकिन त्वचा नहीं टूटती है। दूसरा जिसे क्लोज फ्रैक्चर भी कहते हैं। दूसरा होता है मिश्रित फ्रैक्चर, जिसमें हड्डी टूटकर त्वचा के बाहर भी निकल जाती है, इसे ओपन फ्रैक्चर भी कहते हैं। तीसरा होता है कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर, जिसे जटिल फ्रैक्चर कहते हैं, जिसमें हड्डियाँ टूटकर मुलायम अंगों जैसे कि हृदय, फेफड़े, गुर्दे में फंस जा घुस जाती हैं। और चौथा होता है कम्यूनिटेड फ्रैक्चर, जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, एक ही हड्डी कई जगहों से टूट जाती है। पांचवा होता है इम्पैक्टेड फ्रैक्चर, जिसमें एक हड्डी टूट कर दूसरे हड्डी के सिरे पर रगड़ खाती है। छठा होता है ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर, जो हड्डियाँ पूर्ण विकसित नहीं हो पाती तो चोट लगने पर हड्डियाँ टूटती नहीं, मुड़ जाती हैं, ऐसा छोटे बच्चों में होता है, शिशु में। एंड एक होता है डिप्रेस्ड फ्रैक्चर, जिसमें खोपड़ी के कपाल यानी क्रेनियल भाग की हड्डी टूट कर अंदर घुस जाती है। एक होता है रोगात्मक अस्थिभंग, जिसे पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर कहते हैं, जिसमें रोगग्रस्त हड्डी का छोटे से आघात के कारण टूट जाता है। एक होता है तिरछा अस्थिभंग यानी ऑब्लिक्यू बोन फ्रैक्चर, जिसमें तिरछे या विकर्ण रूप से टूट जाती है हड्डी। अधिकतर ह्यूमरस और फीमर अर्थात शरीर की लंबी अस्थियों में ऐसा होता है ऑब्लिक्यू फ्रैक्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, सर्वप्रथम ओलंपिक ज्वाला का प्रयोग की गई। When was the Olympic flame first used? तो ओलंपिक फ्लेम, ओलंपिक ज्वाला का सबसे पहले यूज हुआ था 1928 में। कब हुआ था दोस्तों? 1928 में यूज हुआ था। तो यहाँ पे 1928 कहीं नहीं दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर ई यहाँ पे राइट हो जाएगा, none of, none of the above, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले मसाल को 1928 के एम्स्टर्डम ओलंपिक हॉलैंड में ज्वाला स्टेडियम में मुख्य द्वार पर फहराया गया था, जलाई गई थी।
1932 में इसको पुनः अपनाया गया, बट प्रथम बार आधिकारिक तौर पर 1936 बर्लिन ओलंपिक में मशाल को ओलंपिक से लेकर सभी महाद्वीपों से होते हुए ओलंपिक के आयोजन स्थल पर लाकर ज्वाला प्रज्वलित करने की प्रथा शुरू हुई, जिसको कार्ल डाइव ने सबसे पहले प्रस्ताव पारित किया था। तो सर्वप्रथम ज्वाला की पूछेगा तो 1928 आधिकारिक रूप से टॉर्च रिले यानी मशाल को जलाया गया तो 1936 बर्लिन में। और सबसे पहले महिला खिलाड़ी ने कब जलाया तो उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी ओलंपिक में पहली बार किसी महिला ने नेमरी नेमी एनरिक्वेता सार्टी बासिलो सोटेलो मैक्सिको की महिला ने मशाल से ज्वाला प्रज्वलित किया था, पहली महिला थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन और खनिज लवण के क्या कार्य हैं? What are the functions of vitamin and minerals? तो दोस्तों जैसे कि कार्य के आधार पर पोषक तत्वों को तीन भागों में बांटा गया है, एक ऊर्जा प्रदान करने वाले, दूसरा शरीर का निर्माण करने वाले, तीसरा रोगों से रक्षा करने वाले। तो ऊर्जा प्रदान करने वाले वसा कार्बोहाइड्रेट हैं, शरीर का निर्माण करने वाले में प्रोटीन है, रोगों से सुरक्षा करने वाले, प्रोटेक्शन करने वाले विटामिन एंड खनिज लवण हैं। तो विटामिन एंड खनिज लवण क्या करते हैं दोस्तों? संरक्षण और नियमन करते हैं। क्या करते हैं? संरक्षण और नियमन करते हैं, यानी कि प्रोटेक्शन एंड रेगुलेशन इसका काम है। यानी शरीर को रोगों से रक्षा करता है और इसका नियमन यानी कि जो भी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा हम खाते हैं उसका अच्छे से उपापचय करने में काम आता है। ठीक है, तो इसे संरक्षण और नियमन का कार्य, प्रोटेक्शन और रेगुलेशन का काम करता है विटामिन एंड मिनरल्स। ये सूक्ष्म पोषक तत्व है यानी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है। अब माइक्रोन्यूट्रिएंट जो हमारे शरीर में अधिक आवश्यकता होती है उसको माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कहते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन ओलंपिक खेलों पर रोक लगाने वाले सम्राट का क्या नाम है? Name of the empire who banned the ancient Olympic game. तो दोस्तों प्राचीन ओलंपिक खेलों को किसने रोका था? जैसे कि आपको पता है कि प्राचीन ओलंपिक खेलों को रोका था थियोडोसियस प्रथम ने। ऑप्शन नंबर ए राइट है। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि प्राचीन ओलंपिक खेल की शुरुआत यूनान के एथेंस में सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था और प्राचीन ओलंपिक खेल जो है सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईस्वी तक कुल दो सौ तिरानवे ओलंपिक खेल संपन्न हुए थे बारह सौ वर्षों तक। जो तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने राज्य आदेश द्वारा इसको पर प्रतिबंध लगवा दिया और फिर उसके बाद 426 में थियोडोसियस सेकेंड ने ओलंपिक स्टेडियम को ही ध्वस्त करवा दिया। उसके बाद कुछ समय के पश्चात भूकंप आया, फिर एल्फियस नदी ने ओलंपिया को नष्ट कर दिया और जीयस और क्रोनोस के पवित्र मंदिर भी नष्ट हो गए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धि और विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं। What are the factors affecting growth and development. तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो कौन सा लिंग है, आयु क्या है आपकी, पोषण क्या है आपकी, ये सभी चीज़ें मैटर करती हैं, प्रभावित करती है वृद्धि और विकास यानी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से एक से अधिक, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, more than one of the above. ठीक है, और क्वेश्चन ही पूछेगा कि वृद्धि और विकास को सबसे ज़्यादा कौन प्रभावित करता है, तो सबसे ज़्यादा हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंट यानी अनुवांशिकता और वातावरण प्रभावित करता है। किसी पर्सनालिटी को सबसे ज़्यादा कौन प्रभावित करता है, तो पर्सनालिटी को भी सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट यानी अनुवांशिकता और वातावरण। अगर पूछेगा फिजिकल फिटनेस को सबसे ज़्यादा कौन प्रभावित करता है, तो भी आपका होगा हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट यानी कि अनुवांशिकता एंड पर्यावरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी W H O World Health Health Organization की स्थापना कब हुई थी? When was the World Health Organization established? तो दोस्तों सात मई, सात अप्रैल, सॉरी, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुआ था, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दस है, खेल मनोविज्ञान के जनक हैं। दोस्तों मनोविज्ञान के जनक या प्रयोगवाद, प्रयोग, प्रायोगिक मनोविज्ञान या व्यवहारवाद, व्यवहारिकवादी मनोविज्ञान के जनक हैं विलियम वुंट, और आधुनिक मनोविज्ञान के जनक हैं विलियम जेम्स, याद रखिएगा। तो मनोविज्ञान व्यवहारवाद आएगा तो वहाँ पे जॉन डीवी हो जाएगा, व्यवहारवाद यानी प्रयोगवाद के जनक जॉन डीवी दर्शन का विषय होगा। जब व्यवहारिक मनोविज्ञान या मनोविज्ञान के जनक की बात करेगा तो विलियम वुंट। इसी तरह फंसाया था BPSC T I to में, याद रखिएगा। यहाँ पे खेल मनोविज्ञान का जनक बोल रहा है तो खेल मनोविज्ञान के जनक है कोलमैन ग्रिफिथ, और मनोविज्ञान के जनक बोलेगा तो विलियम वुंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने ओलंपिक हॉकी में कितने स्वर्ण पदक जीती हैं? How many gold medal has India won in Olympic hockey? तो दोस्तों भारत ने अभी तक हॉकी में कुल आठ स्वर्ण पदक जीते हैं। कितने? कुल आठ स्वर्ण पदक जीते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट होगा। तो कुल आठ स्वर्ण पदक जीते हैं अभी तक में, जिसमें से आपका आठ कुल पदक जीते हैं बारह, जिसमें से आठ स्वर्ण, एक रजत, तीन कांस्य पदक, याद रखिएगा। जिसमें से उन्नीस सौ अट्ठाईस से एम्स्टर्डम हॉलैंड से स्वर्ण पदक शुरू हुआ और लास्ट स्वर्ण पदक उन्नीस सौ अस्सी मास्को रूस में जीता एंड उन्नीस सौ साठ में एक रजत पदक जीता है। उसके अलावा उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ बहत्तर और दो हज़ार बीस टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच छल्लों को ओलंपिक चिन्ह बनाने का सुझाव किसने दिया? Who suggest the five rings as the Olympic symbol? तो दोस्तों पांच छल्लों को ओलंपिक चिन्ह बनाने का सुझाव बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने दिया, जो आधुनिक ओलंपिक को शुरू करने वाले व्यक्ति हैं, इसलिए बैरन पियरे डी कुबर्टिन को आधुनिक ओलंपिक का पितामह कहा जाता है। तो याद रखिएगा, पांच छल्ले हैं, नीला, पीला, काला, हरा, लाल, जिसमें से नीला यूरोप महाद्वीप का प्रतीक, पीला एशिया महाद्वीप का प्रतीक, काला अफ्रीका महाद्वीप का प्रतीक, हरा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतीक और लाल अमेरिका महाद्वीप का प्रतीक है। ये पांचों छल्ले पांच महाद्वीप को प्रतीक हैं जो दुनिया की एकता को प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल क्रियाओं में थकान का कारण है। What is the causes of fatigue in sports activities? दोस्तों खेल क्रियाओं में थकान का सबसे बड़ा कारण होता है लैक्टिक एसिड का जमाव। ठीक है, खेल क्रियाओं की बात कर रहा है, एक्यूमुलेशन ऑफ लैक्टिक एसिड। ठीक है, तो जैसे जैसे हम कार्य करने लगते हैं हमारे अंदर जो instant source of energy ATP होता है वो समाप्त होने लगता है और ऑक्सीजन की कमी होने लगती है और जल्दी ऊर्जा भी नहीं बन पाती है, तो लैक्टिक एसिड जम जाता है जिससे हमारे शरीर में थकान हो जाता है। और कुछ समय के लिए हम जब उसको रेस्ट रिकवरी फेज में होते हैं तो पुनः ऑक्सीजन की मात्रा पूर्ति होने लगती है और हमारे शरीर में ऊर्जा बनने लगती है, तो कुछ समय के बाद थकान दूर हो जाता है। आई होप कि आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कोलियोसिस एक शारीरिक कुरूपता है जो संबंधित है। Scoliosis is a physical deformity related to. तो एक शारीरिक विकृति यानी कि फिजिकल डिफॉर्मिटी है स्कोलियोसिस, एक किस जगह की डिफॉर्मिटी है दोस्तों? तो यह रीढ़ की हड्डी की है, इसका संबंध रीढ़ की हड्डी से है यानी स्पाइन से है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। जो स्कोलियोसिस है, स्कोलियोसिस को मेरुदंड की पार्श्वकुब्जता या लेटरल डिविएशन ऑफ स्पाइन बोला जाता है। इसमें मेरुदंड यानी स्पाइन एक ओर झुक जाता है, जैसे कि शोल्डर एक तरफ और हिप दूसरी तरफ झुक जाते हैं। इसमें दो प्रकार की आकृतियां बनती है, एक सी टाइप एक एस टाइप। यानी सिंगल स्कोलियोसिस सी टाइप और एस जैसा जो दिखता है डबल स्कोलियोसिस कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किसने कहा मनोविज्ञान मानव प्रकृति का अध्ययन है? Who said psychology is the study of human nature? दोस्तों इस बात को कहा है वुडवर्थ ने, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुनः स्थापना की प्रक्रिया में राइस आर आई सी ई शब्द का क्या अर्थ है? तो प्राथमिक उपचार में सबसे पहले आर आई सी ई पद्धति का प्रयोग किया जाता है, यानी the term R I C in rehabilitation process standards stands for. तो दोस्तों आर आई सी शब्द का क्या अर्थ है? आर आई सी ई, ठीक है, आर आई सी ई में आर से मतलब हो जाएगा रेस्ट, आर से मतलब क्या हो जाएगा? रेस्ट, एंड आई से मतलब हो जाएगा आइस यानी कि बर्फ लगाना, एंड सी से मतलब हो जाएगा कंप्रेजन यानी कि दबाना, एलिवे ई से मतलब हो जाएगा एलिवेशन यानी कि हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number C, rest, ice, compression and elevation. Next question है, त्वचा के ठीक नीचे पाए जाने वाले वसा को कहा जाता है। The fat found just beneath the skin is called. तो त्वचा के ठीक नीचे पाए जाने वाले वसा को हम कहते हैं सबकुटेशियन वसा। क्या बोलते हैं? सबकुटेशियन वसा, सबकुटेशियन फैट, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अठारह है दोस्तों कि भारी भार प्रशिक्षण के कारण बढ़ने वाले पेशी पिंड को क्या कहते हैं? Increase in muscles mass due to heavy weight training is called. Most important question है, ये क्वेश्चन हमेशा आता है दोस्तों। तो जब किसी प्रशिक्षण के कारण या नियमित अभ्यास के कारण मांसपेशियों में वृद्धि होती है, शक्ति में वृद्धि होती है, तो उसे हम कहते हैं मस्क्यूलर हाइपरट्रॉफी। हाइपर का मतलब हमेशा वृद्धि होगा, याद रखिएगा। जब बढ़ने किसी भार प्रशिक्षण के कारण मसल्स मास में वृद्धि की बात करेगा तो मस्क्यूलर हाइपरट्रॉफी हो जाएगा। और जब नियमित अभ्यास न करने से या किसी अनुवांशिक कारण से मांसपेशी कमजोर और छोटी हो जाती है तो उसको मस्कुलर डिस्ट्रॉफी या अट्रॉफी कहा जाता है, याद रखिएगा। तो ये मस्कुलर डिस्ट्रॉफी जो है कि किसी अनुवांशिकता के कारण या किसी वजह से एक मांसपेशी कमजोर और छोटी हो जाती है, कमजोर होती है, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे मस्कुलर डिस्ट्रॉफी दिया हुआ था दोस्तों आपका BPSC TRE 2 में। हो सकता है उसमें डिस्ट्रॉफी पूछा है तो इसमें मस्कुलर हाइपरट्रॉफी पूछे, तो पूछेगा तो वही चीज़, बस उसका क्वेश्चन चेंज रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में पाई जाने वाली सबसे लंबी पेशी कौन सी है? The largest muscles found in the body is. तो दोस्तों सबसे लार्जेस्ट यानी सबसे लंबी मसल्स होती है सार्टोरियस जांघ की, और सबसे बड़ी मसल्स होती है लार्जेस्ट मसल यानी बड़ी मसल्स होती है ग्लूटियस मैक्सिमस हमारी कुल्हे की, और सबसे लॉन्गेस्ट लंबी मसल्स होती है सार्टोरियस, एंड सबसे मजबूत मसल्स होती है निचले जबड़े की मसेटर मसल्स, सबसे छोटी मसल्स होती है कान की स्टेपेडियस मसल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जांघ के पीछे की पेशियों को कहा जाता है। तो जांघ के सामने वाले को क्वाड्रिसेप्स बोला जाता है और जांघ के पीछे की पेशी को कहा जाता है हैमस्ट्रिंग मसल्स। जो दोस्तों जांघ के पीछे की जो हैमस्ट्रिंग मसल्स होती है वो तीन पेशियों से मिलकर बनी होती है, semi membranaceus, semi tendinous, biceps femoris, ठीक है, जो घुटने को मोड़ने का काम करती है, ठीक है। और जांघ के सामने वाली जो मसल्स होती है उसको क्वाड्रिसेप्स मसल कहते हैं, और क्वाड्रिसेप्स मसल जो होती है वो चार पेशियों से मिलकर बनी होती है, rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis. और क्वाड्रिसेप्स मसल जो जांघ के सामने होती है वो पैर को, घुटने को फैलाने और हिप को मोड़ने में काम आती है। दोस्तों तो ये था आज के सेशन में बीस एमसीक्यू क्वेश्चंस। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी क्वेश्चंस में कोई मिस्टेक होगा या समझ में नहीं आया होगा तो कमेंट में ज़रूर बताइए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।